IPL 2023 के निर्णायक मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने राजस्थान रॉयल्स को 112 रनों से हरा दिया। ये मैच जयपुर के सवाई मानसिंह मैदान पर खेला गया, जिसका विकेट काफी धीमा था। दोनों ही टीमों के लिए ये मैच करो या मरो के जैसा था। अब ऐसे में आरसीबी के कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। बैंगलोर की तरफ से कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने 44 गेंदों पर 55 रन बनाए। इसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल ने भी बल्ले से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए 33 गेंदों पर चौवन रनों की अहम पारी खेली और अंत में विकेटकीपर बल्लेबाज अनुज रावत ने 11 गेंदों पर 29 रनों की नाबाद कैमियो इनिंग से पारी का स्कोर 171 रनों तक पहुंचा दिया, जो इस पिच पर काफी अच्छा स्कोर था। अब बल्ले से बारी थी राजस्थान की, लेकिन मेहमान टीम की शुरुआत काफी खराब रही और दोनों ही सलामी बल्लेबाज बिना खाता खोले पवेलियन की शोभा बढ़ाते हुए नजर आए और पावर प्ले में ही टीम की हालत कुछ ऐसी थी कि टीम का स्कोर 28 रन पर 5 विकेट। हालांकि शिमरॉन हेटमायर ने 35 रन जरूर बनाए, मगर इसके अलावा कोई भी बल्लेबाज पिच पर टिक नहीं पाया और पूरी की पूरी टीम ताश के पत्तों की तरह महज उनसठ रनों पर ऑल आउट हो गई और टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा। इस शर्मनाक हार के बाद कप्तान संजू सैमसन ने क्या कहा, आइए हम आपको बताते हैं। मुझे लगता है कि हमारे शीर्ष तीन काफी रन बना रहे थे। हम पावर प्ले में कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन ये आज हमारा दिन नहीं था। गेम का विश्लेषण करना फिलहाल जल्दबाजी होगी। आपको पावर प्ले में कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है क्योंकि गेंद धीमी और पुरानी हो रही थी। इसी तरह से मैं जायसवाल इसी तरह से मैं जायसवाल और जोस ने खेला है। आरसीबी के गेंदबाज को उनकी ऊर्जा और तीव्रता के लिए श्रेय। मुझे लगता है कि ये एक ऐसा लक्ष्य था जो खराब हो सकता था। मुझे एक कड़े मैच की उम्मीद थी अगर हमारे पास एक अच्छा पावर प्ले होता। मैं सिर्फ बल्लेबाजी को गिरते हुए देखकर सोच रहा था कि हम कहाँ गलत हो गए। मुझे नहीं लगता कि मेरे पास अभी तक इसका कोई जवाब है। हम आपको बता दें कि राजस्थान की टीम दूसरी बार कम स्कोर पर आउट हुई है। इससे पहले साल 2009 में बैंगलोर के ही खिलाफ केपटाउन में पूरी टीम केवल अंठावन रन बनाकर सिमट गई थी। ये आईपीएल इतिहास का तीसरा सबसे कम स्कोर है। अब इस करारी हार के बाद राजस्थान रॉयल का प्लेऑफ में पहुंचने का सपना भी मुश्किल हो गया है। Team news nation.